बाहुबली पूर्व सांसद Anand Mohan की जब से रिहाई हुई है, उनके चाहने वाले बेहद खुश हैं, लेकिन वहीं बहुत सारे लोग कह रहे हैं गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। तमाम तरह की चर्चाएं हो रही हैं, तमाम तरह की बातें हो रही हैं, तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। फिर एक बार Anand Mohan के साथ कुछ ऐसा हुआ है कि लोग फिर कहने लगे हैं गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है, क्या गोलमाल है। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। जी हां, क्या गोलमाल है? Anand Mohan सिंह के बेटे chetan anand की शादी होनी है 3 मई को। शादी के लिए जगह रखा गया था देहरादून। देहरादून में शादी होनी थी, अब वो जगह बदल दिया गया है, वो शहर बदल दिया गया है। बताया जा रहा है कि अब शादी जयपुर में होगी। क्यों होगी, अब इस पर चर्चाएं शुरू हैं। लोग सोच रहे हैं कि आखिर क्या बात है भाई, इतना बदलाव क्यों हो रहा है। मैं बता दूं कि Anand Mohan की जब से रिहाई हुई है तब से तमाम तरह की चर्चाएं हो रही हैं, तमाम तरह की बात खुलकर के सामने आ रही हैं। एक बार फिर Anand Mohan के जेल जाने की बात सामने आने लगी है। बताया जा रहा है कि तत्कालीन डीएमजी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने Anand Mohan के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर दिया है। नीतीश कुमार के फैसले के खिलाफ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर किया। सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका को मंजूरी भी दे दी है, अब डेट भी दे दिया है। 8 मई को उस याचिका पर सुनवाई होगी, उसके बाद तय होगा कि फैसला गलत हुआ था या सही। अगर गलत हुआ था तो फिर क्या Anand Mohan जेल जाएंगे। इसी बीच अब चर्चा होने लगी है कि 3 मई को chetan anand की शादी है, 14 अप्रैल को Anand Mohan की सगाई हुई थी, आप जानते ही हैं। लेकिन 3 मई को शादी होनी है और शादी के लिए देहरादून शहर चुना गया था, वहीं पर शादी होनी थी। लेकिन अब सूचना आ रही है कि वो जगह बदल दिया गया है, अब जयपुर में शादी होगी। लेकिन ये बदलाव क्यों, अब इस पर चर्चाएं शुरू हो गई हैं। लोग अब ये सोचने लगे हैं कि बात क्या है भाई, क्यों देहरादून से बदल करके जयपुर ज-, शहर को चुन लिया गया है, जयपुर में chetan anand और आयुषी की शादी क्यों होगी, इसमें भी कोई बड़ा मसला है क्या? तो क्या मसला है, इस पर चर्चाएं हो रही हैं। तो हम भी इंतजार करेंगे, हम भी जानना चाहेंगे और जानते ही आपको बताएंगे भी कि आखिर वो कौन सा मसला है, आखिर वो कौन सा मामला सामने आया Anand Mohan और lovely anand के सामने कि वेन्यू चेंज कर दिया गया, शहर चेंज कर दिया गया, देहरादून के बदले अब जयपुर में 3 मई को शादी होगी। तो अब तक के लिए बस यही तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक deswanews देखते रहिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।